फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी चल रही होगी। जैसा कि दोस्तों अभी जस्ट KVS अपना नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है, जिसमें प्राइमरी टीचर न्यू syllabus, बहुत सारे syllabus में चेंजमेंट हुआ है, ठीक है। तो अभी हम उन्हीं सारी टॉपिक पे आपसे बात करेंगे। तो जैसा कि आपको थंबनेल देखकर भी समझ में आ गया होगा कि न्यू syllabus में बहुत सारे बदलाव हुए हैं, किसको फ़ायदा हुआ, किसको नुकसान हुआ, सिलेक्शन प्रोसेस में क्या बदलाव हुआ, सारी बातों का डिटेल हम लोग जानेंगे रियल कैंडिडेट के साथ। जैसा कि दोस्तों मैं खुद एक KVS परमानेंट वैकेंसी का बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहा था और आपसे पहले वीडियो में भी मैं बताया हूँ कि अप्रॉक्स टू ईयर हो गया मुझे केंद्रीय विद्यालय में as a contract teacher work करते हुए। अभी भी मैं करेंटली वर्क ही कर रहा हूँ। तो दोस्तों इसमें मैं आपसे बात करूँगा कि क्या-क्या चेंजमेंट हुआ, क्या-क्या बदलाव हुआ, किसको फ़ायदा मिला और किसको नुकसान, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक हम लोग अभी कवर करेंगे, ठीक है। जैसा कि आप थंबनेल में भी देख रहे होंगे कि केबी स्कूल का फ़ोटो भी मैं साथ में लगाया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। देखिए जैसा कि दोस्तों मैं KVS का syllabus का पीडीएफ ओपन किया हूँ, syllabus of exam for direct recruitment of PRTs। तो देखिए प्रोफिशिएंसी इन लैंग्वेज, लैंग्वेज तो ट्वेंटी मार्क्स का, हिंदी इंग्लिश आपका वही है, इसमें कोई चेंजमेंट नहीं हुआ है, ठीक है। देखिए हिंदी इंग्लिश में कोई चेंजमेंट नहीं हुआ है, ठीक। हिंदी भी आपका दस नंबर का रहेगा, इंग्लिश भी दस नंबर का रहेगा। तो ये तो पुराना है, पेपर में पहले जो था वही है, ठीक है। इसके बाद आपका बीस नंबर का आएगा general awareness, reasoning, proficiency in computer. दस नंबर का आपका करेंट अफेयर्स रहेगा, पाँच नंबर का रीजनिंग रहेगा, पाँच नंबर का कंप्यूटर। तो बीस नंबर आपके यहाँ से हो गए, ठीक है। देखिए बीस नंबर आपके इस सेक्शन से हो गए, ठीक। चलिए इसके बाद देखिए जो सबसे बड़ा बदलाव हुआ है, साठ नंबर का आपके, साठ नंबर का ये देखिए सबसे बड़ा जो बदलाव हुआ सिक्सटी मार्क्स, सिक्सटी मार्क्स के आपके सिर्फ और सिर्फ पेडागॉजी हो गए। वो भी पेडागॉजी में देखिए क्या क्या ये पूरे टॉपिक को कवर किया कि कौन कौन से टॉपिक से पेडागॉजी आएंगे। तो मतलब पेडागॉजी जो हम लोग छोड़कर भागते थे, पेडागॉजी अब सारे बच्चों को पढ़ना पड़ेगा। ये साठ नंबर का पूरा पेडागॉजी हो गया और अस्सी नंबर के आपके सब्जेक्ट रिलेटेड होंगे। तो वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा कि कौन कौन सब्जेक्ट से कितने कितने नंबर के आएंगे। और यहीं पे देखिए सिलेक्शन प्रोसेस में भी इन्होंने बता दिया है। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये देखिए syllabus, अरे सॉरी सिलेक्शन प्रोसेस में आपका सेवेंटी परसेंट रिटेन का लिया जाएगा और थर्टी परसेंट इंटरव्यू का, ठीक है। सेवेंटी परसेंट आपके रिटेन के लिए जाएंगे और थर्टी परसेंट इंटरव्यू का। इसके पहले, इसके पहले क्या होता था, इसके पहले जो हो-, होता था उसमें आपके क्या होते थे, एट्टी फाइव परसेंट रिटेन का लिया जाता था, पंद्रह परसेंट इंटरव्यू का, ठीक है। ये आपका एग्जाम का होता था और ये इंटरव्यू का होता था, ठीक। पिछली वैकेंसी जो हुई थी, इस बार क्या हुआ, ये चेंजमेंट हुआ है। तो इससे फ़ायदा किसको मिलेगा, देखिए जो टीचर किसी भी स्कूल में कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे KVS में कहीं भी पढ़ा रहे हैं तो उनको तो फ़ायदा मिलना ही मिलना है। और दूसरी बात, जिन भाई बहनों का इंग्लिश बहुत स्ट्रांग होगा, मतलब स्पीकिंग इंग्लिश स्पीकिंग जो उनकी होगी बहुत अच्छी होगी, उनको इंटरव्यू में ऑलरेडी फ़ायदा मिलेगा, या वो कहीं पढ़ा रहे हैं या नहीं पढ़ा रहे हैं। तो जिन भाई बहनों का अगर आपकी इंग्लिश अच्छी स्ट्रांग नहीं है तो अभी भी टाइम वेस्ट मत कीजिए, अपनी इंग्लिश पे कमांड कीजिए और आपकी स्पीकिंग इंग्लिश को क्या कीजिए, इम्प्रूव कीजिए, क्योंकि इंटरव्यू का इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा। अगर आप बहुत अच्छे मार्क्स ला भी लेते हैं, अगर इंटरव्यू में आपके नंबर बहुत कम हो जाएंगे तो आपके सिलेक्शन के चांसेस कम रहेंगे, ठीक है। तो चलिए अभी मैं पूरा सिलेबस आपसे डिस्कशन करूंगा कि जो 80 मार्क्स का है उसमें क्या-क्या आएगा। ये देखिए, जो 80 मार्क्स वाले सिलेबस हैं इसमें क्या-क्या है। आपके जो जितने भी सब्जेक्ट आएंगे क्लास वन से लेके फाइव के अंडर में ही आएंगे, इससे ज़्यादा उसमें जो क्वेश्चन है उससे ज़्यादा ऊपर लेवल का नहीं होगा। इंग्लिश आएंगे बीस नंबर के, बीस नंबर के हिंदी आएंगे, बीस नंबर के मैथमेटिक्स आएंगे, बीस नंबर का ईवीएस आएगा। तो टोटली देखिए यहाँ पे चेंजमेंट क्या आ गया है। पहले साइंस आता था बीस नंबर का, जो कि साइंस आपका पूरा पूरा क्या हुआ, साइंस हट गया है, ठीक है। साइंस क्या हुआ, हट गया। तो देखिए दोस्तों, फ़ायदा किन किन भाई बहनों को फ़ायदा मिलेगा और किसको नुकसान। तो देखिए फ़ायदा किसको मिलेगा, फ़ायदा जो है, जो भी भाई बहन डी ट्रिपल एस बी की तैयारी अच्छे से किए हैं, जिनकी इंग्लिश बहुत स्ट्रांग है, मैथ बहुत स्ट्रांग है, उन भाई बहनों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि पेडागॉजी इसमें साठ नंबर का आ गया। पेडागॉजी जिसकी स्ट्रांग है उसको बहुत फ़ायदा मिलेगा। जो पेडागॉजी से डरते हैं उनके लिए देखिए नुकसान की बात है, इसलिए पेडागॉजी को आप मतलब बोझ न लीजिए, अभी से पेडागॉजी पढ़ना शुरू कर दीजिए, इंग्लिश अपनी स्ट्रांग कीजिए। अगर आप हिंदी बैकग्राउंड से हैं तो इंग्लिश स्पीकिंग बहुत अच्छी कीजिए, क्योंकि इंटरव्यू में पूरी पूरी इंग्लिश पूछी जाएगी। और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी मैं जस्ट यूट्यूब पे नया नया आया हूँ तो थोड़ा मुझे वीडियो बनाने में प्रॉब्लम होता है, लेकिन मैं आपको जो भी बातें बताऊंगा जेन्युइन बातें बताऊंगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी टू ईयर का एक्सपीरियंस हो चुका है इस स्कूल में, और मैं C G L, S S C, railway सारी चीज़ की मैं भी तैयारी करता रहता हूँ। तो बहुत बेसब्री से मुझे के वी एस की वैकेंसी का इंतज़ार था, जो कि आ चुका है। तो दोस्तों मैं तो तैयारी पे लग गया हूँ, आप लोग भी तैयारी कीजिए। और चलिए इस वीडियो में इतना ही, और आप प्लीज़ चैनल को मेरे सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।